हलो एब्रिवन तो आज हम बात कलने वाले हैं लेयर पोल्टरी फार्मिंग के बारे में कि कैसे इस चीज को किया जाता है एकदम सुरवास से जानेंगे कि यह लेयर पोल्टरी फार्मिंग होता क्या है जो अंडा आपकी घरों तक पहुंचता है या फिर आपकी नजदी की होता क्या है तो कहीं न कहीं जो एग प्रड्यूस किया जाता है उसी को तो कहते हैं लेयर पोल्टरी फार्मिंग यह थोड़ा थोड़ा जो बॉइलर है उससे रिलेटेड ही होता है यह उसके जैसा ही होता है जैसे बॉइलर में एक नॉर्मल सेड बना होता है जिसके अंदर जाता है उनको इंड मार्केट में चिख लाया जाता है तो बना दिया जाता है अंडे काभी हो जाती है तब उनको काफी अच्छे से रखा जाता है उससे पहले भी काफी अच्छे से रखा जाता है और फिर उनके अंडों को sell करके एक अच्छा खासा जो farmer है उसको भी profit मिलता है और जो market की demand है वो भी कहीं नगई फुल्फिल हो जाती है तो अब आप लोग के मन में एक सवाल उठाओगा कि क्या जो चिकन है वो हमेशा एक प्रोड्यूस करती रहेगी या फिर उसका एक टाइम पीरियड होता है तो यह कहीं न कहीं एकदम सिंपल सा पुश्चन है कि वो हमेशा एक प्रोड्यूस नहीं क्या जाता है तो कुछ इस तरीके से प्रोड़ी होता है इसमें और भी काफी सारी फिल होती है और भी आप इसराइन के क् ऑल चाहते हैं तो आप सुरुवाद में इसे डारेक na hii का सकते क्योंकि आगर आप डारेक्ग करेंगे तो जाध desire and है कि आपका नुक्सान हो जाए आप इस वसको एशस समझ सकते हैं कि अगर आप कभी ऊस्कूल गय है तो घी ऊपको कभी ऐन जाते हैं तो उससे पहले आप घर पे तैयारी करते हैं यानि डारेक्ट एक्जाम में पहुंच गए तो आपका नुप्सान हो जाएगा क्यूंकि आपके पास उसके बारे में कोई जानकारी नहीं है लेयर पोल्ट्री फार्मिंग उसको किया भी जाता है यानि एक ट्रेडियसनल तरीके से किया जाता है और जो दूसरा है हमारा लोगों को लाएं लेबर को लाएं उनको कुछ पैसे दें और गठाप के लिए खोद के दें और दूसरा आता है कि आप JCB से खुद वाली जल्दी काम किसमें होगा JCB से होगा ना और इसमें काफी टाइम लगेगा तो बस यही फर्क होता है हाइटेक और ट्रेडियेशनल में कि ट्रेडियेशनल में जो लेबर कोश्ट है वो काफी जादा लगता है हाइटेक में कम लगता है लेकिन हाइटेक को बनवाने के लिए सुरुवात में आपके काफी जादा पैसे लगते हैं लगभग एक हजार उपे पर बढ़ पे आपका खर्चा लग जाता और कई बार जादा भी लग जाता है लेकिन यह कहीं न कहीं वन टाइम इन्वेस्मेंट है एक बार आपने हाइटेक बनवा दिया उसके बाद आपके लेबर कम लगेंगे और आपको अच्छा खासा प्रॉफित मिलेगा जादा अगा प्रोड्यूस कर पाएंगे लेकिन ट्रेडियेशन आपको इसमें कुछ सबसीडी मिल जाती है यागौर्णिमेंट भी आपको पुछ सबसीडी प्रोवाइड करती है इस लेयर पॉल्टरी फार्मिंग में तो हो सकता है जिस राजि में आप रहते हैं वहाँ पर आपको गार् मेंट देती हो या फिर हो सकता है नहीं दती dealer के YouTube आप से यह डिपेंड करता है तो यह आपके मेर आके मेरें प्रिक्ट这 अभरमेंट को सबसीडिए रही है कि नहीं कि पर disciplination कि नहीं यह यह उपने करण पर अपने कर सकते हैं लाएंавно आप मिनमें इसने चाहिए करने कि आपको अटने चाहिए अंपनि यह थ payer स कही न कही मिनिमम 10,000 बर्ल से शुरुवात करनी चाहिए अगर आप 10,000 से कम करते हैं तो कही न कही आपका खर्चा नहीं लिखल पाएगा और आपका लॉस हो जाएगा ज्यादा तर केसेज में हो सकता है लॉस ना हो लेकिन 10,000 अगर आप रख रहें तभी आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट मिलेगा नहीं तो आपको एक अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं मिलेगा क्योंकि इसमें खर्चा काफी जादा होता है आपको भी पता है कि जो फीड होता है वो काफी जादा महेंगा मिलता है जो अंडे मार्केट में पांच रुपे में मिलते हैं वो कह आपको इसमें कई बार ऐसा हो जाता है कि इस वह farming में को फाइडा ही नहीं मिलता है आप लthy कल लास में चलते है कई बार इसमें काफी जाया फाइदा मिलता है तो यह प्रॉठीट रहता है तो अब हम बात कर लेते हैं कि क्या ये एक प्रॉफिटेबल बिजनेस है तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि अगर आपके पास एक अच्छा कासा ग्यान है इस फार्मिंग को लेके तब ही आप इसे कीजिए क्योंकि इसमें बहुत सारी छोटी-छोटी कीजि होती है कहीं न कहीं काफी sensitive वर्क होता है तो इसलिए अगर आप इसे करना चाहते हैं तो पहले पूरी जानकारी एक खटा कीजिए उसके बाद ही investment कीजिए क्योंकि 10,000 बर्ट का अगर आप मिनिमम बनवा रहे हैं तो उसमें आपका काफी जादा खर्चा लग जाता है इसलि हुआ हुआ है